नमस्कार, Jammu Josh में आप सभी का स्वागत है। जिसके लफ्ज़ों में हमें अपना अक्स मिलता है, जिसके लफ्ज़ों में हमें अपना अक्स मिलता है, बड़े नसीब से ऐसा कोई शख्स मिलता है। जी हाँ, ज़िंदगी की बात करें तो कविताओं के बगैर ज़िंदगी जो है अधूरी सी लगती है। बचपन से हम हर कक्षा में जो है कविता पढ़ पढ़ते आए हैं और कविता के पढ़ने का जो अंदाज़ है वो निराला है, क्योंकि जब भी हम कविता पढ़ते हैं तो उस कविता के अ, मतलब में ही खो जाते हैं, चाहे वो कविता पर्वत के ऊपर हो, चाहे वो कविता हिमालय के ऊपर हो, तो जो भी कविता हम पढ़ते हैं हम कहीं ना कहीं उस कविता के अंदर खो जाते हैं और काफ़ी वज़न रहता है उन शब्दों में, जो कवि अक्सर इन इन शब्दों को काफ़ी बनावट के साथ लिखते हैं। आज एक कवि से हम बात करेंगे जो कि किश्तवाड़ की काफ़ी मशहूर हस्ती है, उनसे बात करेंगे जिनका नाम है kewal krishan Sharma और रिटायर्ड प्रिंसिपल भी रह चुके हैं। उनसे हम बातचीत करेंगे आखिर उनका ये सफ़र कब से शुरू हुआ और कितनी किताबें और इन्होंने लिखी हैं। और साथ में मैं सबसे बड़ी बात ये कहूँ कि इन, इन्होंने किश्तवाड़ी भाषा में भी बहुत सारी किताबें लिखी हैं, जहाँ से यह किश्तवाड़ की जो है किश्तवाड़ के लिए काफ़ी गर्व की बात है। सर, स्वागत है आपका सबसे पहले हमारे साथ जुड़ने के लिए।
धन्यवाद धन्यवाद।
तो सबसे पहले हम आपसे जानना चाहेंगे आपका सफ़र कब से शुरू हुआ और कैसे आपने सोच लिया अ, किताबों को लिखने के बारे में। काफ़ी वज़नदार शब्द जो हैं आप लिखते हैं, तो कब से शुरू हुआ आपका ये सफ़र?
देखिए, मेरा बचपन से एजुकेशन के साथ ही ताल्लुक़ रखा है, रहा है और फिर एजुकेशन में ही मुझे आजीविका भी मिली। तो होते होते मैं एक साधारण प्राइमरी स्कूल टीचर से प्रिंसिपल के पद से सेवानिवृत्त हुआ हूँ। तो चूँकि शिक्षा के साथ संबंध रखता हुआ मुझे बीच में कविता का भी शौक़ आया और लेखक भी रहा, तो मेरी आज तक दस किताबें जो हैं वो पब्लिश हो चुकी हैं, जिनमें से एक पुस्तक किश्तवाड़ दर्पण पर मुझे राष्ट्रीय पुरस्कार से भी सम्मानित किया गया है, जिसमें एक लाख रुपया धन की राशि भी प्राप्त हुई है।
अ, कवि हैं आप और कवि कविता सुनने के बगैर तो हम आपको छोड़ेंगे नहीं। सबसे पहले हम हिंदी में कोई आपसे कविता सुनेंगे।
एक कविता है मेरी, काम ही मेरी पूजा है। ठंडी छाँव बैठ के रहना वीरों को कब सूझा है, पोंछ पसीना कड़ी धूप में काम ही मेरी पूजा है। हार जीत को छोड़ कर्म संग मेरा कदम बड़ा है, लगता कार्य महान करने हेतु जन्म हुआ है। उसे पूर्ण किया बिन मेरा लक्ष्य न कोई दूजा है, पोंछ पसीना कड़ी धूप में काम ही मेरी पूजा है। मंदिर बैठा भगवान मुझे मजदूरों में दिखता है, थके किसानों के चेहरों पर स्वेद बना टपकता है। देख भिखारी हटे कटे को किसका मन पसीजा है, पोंछ पसीना कड़ी धूप में काम ही मेरी पूजा है।
चलिए, तो ये कविता जो अभी इन्होंने सुनाई, ये इन्होंने खुद लिखी है और इसके साथ साथ अन्य भी कविताएं इन्होंने खुद लिखी हुई हैं। और किश्तवाड़ की बात करूं तो किश्तवाड़ के लिए काफ़ी गौरव और गर्व की बात है कि किश्तवाड़ में भी इतने मशहूर जो हैं कवि जो है यहाँ पे हैं। और मैं यही कहूँगा आपसे भी, ये जो है हमारे लिए प्रेरणादायक शख्स भी हैं। मैं सभी दर्शकों को यही अपील करूँगा कि वो इनसे प्रेरणा भी ले सकते हैं, इंस्पिरेशन भी ले सकते हैं अपने ऊपर। और इसके अलावा मैं बात करूं तो इन्होंने किश्तवाड़ी में भी कविताएं लिखी हैं और काफ़ी पुरस्कारों से इनको सम्मानित भी किया गया है। खासकर किश्तवाड़ी भाषा में जो इन्होंने एक कविता लिखी है उस पर ही राष्ट्रीय पुरस्कार से इनको सम्मानित किया गया है। सर, किश्तवाड़ी कविता आपने लिखी है, वो भी थोड़ा हमारे दर्शकों को किश्तवाड़ी में सुना दीजिए।
इससे पहले कि मैं किश्तवाड़ी में कविता आपको बताऊं, मैं कहना चाहूँगा कि मैंने अंग्रेज़ी में भी कविताएं लिखी हैं, पोएमें लिखी हैं और इंग्लिश की एक किताब मैंने लिखी है मॉरल एजुकेशन पर, जिसको third R of education, fourth R, sorry, fourth R of education का नाम दिया है मैंने किताब को। उस किताब को डायरेक्टर ऑफ एजुकेशन ने, एजुकेशन मिनिस्टर साहब ने और जितने भी एजुकेशनिस्ट हैं उन्होंने बहुत ही पसंद किया है और ये किताब जो है तकरीबन बहुत सी लाइब्रेरियों में इस वक्त है। अब आपने बात की किश्तवाड़ी की, तो किश्तवाड़ी का यहाँ थोड़ा सा हमें ऐसा महसूस हुआ कि ये भाषा जो है थोड़ी सी लुप्त होती जा रही है। तो एक हास्य की एक कविता मैं आपको बताऊंगा जो मैंने लिखी थी पहले कि चाव से उछाम ये ग्रीम शीश, नज़र आम अख सफ़ेद वाल, कनस पथ कृष्णन वालन मंज शोंड कर तालन पनिन चाल। सोचन लगुस जीले सुनास थुस त कत्राय, दोन चोरन दोसन सुनास मशराय, मगर krishan वाल थी उई वापस थिन फेरन, येत अखा थुसो तत गुछे नेरन। याद अवम बिचोर केशवदास, यू इमो वालो कर्याख उदास, येत ब्या करे तिम जबन लगिस बाबा, बुड समझ करन लगिस वाह वाह। क्या कृष्णन वालनी से थ्या रेवन जवानी, अख सपना फुटन से थ्या रुकन जिंदगानी, दोन चोरन दोसन अगर रूद पे न पंद थुन गल गसन, चिसोर पोश अगर फलन न सौत थुन चल गसन। मुझे मिला है। किश्तवाड़ दर्पण एक पुस्तक है जिसमें किश्तवाड़ की इतिहास, किश्तवाड़ का इतिहास है, किश्तवाड़ का कल्चर है, किश्तवाड़ की क्या कहते हैं ये जो रीति रिवाज है और बाकी जिसे पूरा सम्मिलित किया है present time up to date इतिहास मैंने उसमें डाला है और बहुत बड़ी पुस्तक है वो 400-500 पेजेस की, उस पर मुझे अवार्ड मिला है।
तो ये जो कविता हमने अभी सुनी ये किश्तवाड़ी में थी और उम्मीद है कि सभी दर्शकों ने इसको बड़े ध्यान से सुना होगा, क्योंकि जब भी हम कवि के मुंह से कविता सुनते हैं तो उसका आनंद ही कुछ और होता है। और मुझे पूरी उम्मीद है कि मेरे दर्शकों ने इस कविता का आनंद जो है काफ़ी ज़्यादा उठाया होगा। एक और बात आपसे जानना चाहूँगा, कितना अनुभव किया आपने? आप शिक्षा के क्षेत्र में भी रहे और बहुत सारी किताबें भी लिखी, तो कितना अनुभव किया आपने अभी तक अपनी ज़िंदगी में?
मैंने अपनी पूरी सर्विस में मॉरल एजुकेशन पर जोर दिया है। मैं चाहता हूँ कि हमारे बच्चे जो हैं ये बाकी चीज़ों के साथ साथ, नौकरी के साथ साथ, इंजीनियर डॉक्टर के साथ साथ मॉरल एजुकेशन पर भी जोर दें, जो इस वक्त हमारे समाज की बहुत ज़रूरत है। मैंने जो फोर्थ are of education की बात की, उसके फ्रंट पेज पर मैंने लिखा है, Some pluck gently my ripe fruit, दरख्त कहता है, Some pluck gently my ripe fruit, some throw stones and make me hurt, both of them get my gratitude, but one is noble and the other rude. तो इस तरह से मॉरलिटी जो है मैंने यहाँ एक वृक्ष की ज़बानी से शुरू किया है कि कुछ लोग जो है मुझे मेरे ऊपर दरख्त पर चढ़कर बड़े प्यार से फल उतारते हैं और कुछ लोग जो हैं वो नीचे से पत्थर मारकर मुझे हर्ट करते हैं, लेकिन मैं दोनों को फल देता हूँ।
कविता के साथ साथ हम एक और बात आपसे जानना चाहेंगे, आजकल के युवाओं की बात करें तो शिक्षा से काफ़ी दूर हो रहे हैं, और क्या कारण है दूर होने का और कैसे वो फिर से जो है शिक्षा में रुचि रख सकते हैं आपके अनुभव से?
ऐसा है कि इस वक्त जो ये है ना, शिक्षा का जो इस वक्त लक्ष्य है वो सिर्फ इंजीनियरिंग है, डॉक्टरी है, बाकी चीज़ें हैं। तो मॉरलिटी से जब हम हट के जाएंगे तो पैसे कमाने की बात आ जाती है। तो मेटेरियलिस्टिक ज़माना आ गया है। आज लोग चाहते हैं कि हम रातों रात इतने अमीर हो जाएं और शॉर्टकट ढूंढते हैं वो शिक्षा को प्राप्त करने के लिए और धन को प्राप्त करने के लिए भी वो शॉर्टकट का रास्ता चुनते हैं, तो जो हमारे समाज के लिए ठीक नहीं है।
अंत में अपनी दो लाइनों के ज़रिए आप यहाँ के युवाओं को क्या संदेश देंगे किश्तवाड़ के लोगों के लिए?
मैं यही चाहूँगा कि हमें अपने बुज़ुर्गों का, अपने माता पिता का और अपने सहपाठियों के साथ भी प्यार से रहना चाहिए और उनका मान बढ़ाना चाहिए, मर्यादा में रहना चाहिए और बुराइयों से हमेशा दूर रहने की कोशिश करनी चाहिए, जो इस वक्त हमारे भारत की सबसे ज़्यादा ज़रूरत है।
सर, बहुत बहुत धन्यवाद आपका। तो ये थे हमारे साथ किश्तवाड़ के मशहूर कवि, रिटायर्ड प्रिंसिपल भी रह चुके kewal krishan Sharma ji, जिन्होंने काफ़ी सारी किताबें भी लिखी हैं और साथ साथ इनको काफ़ी पुरस्कारों से जो है सम्मानित भी किया गया है और किश्तवाड़ के लिए ये एक मशहूर हस्ती मैं कह सकता हूँ। और इन्होंने काफ़ी अच्छी बातें भी बताई, चाहे चाहे वो अपनी कविता के माध्यम से बताई या फिर कुछ बातें जो है यहाँ के युवाओं के लिए भी बताई। और उम्मीद करता हूँ कि युवा जितने भी इस वीडियो को देखेंगे वो ज़रूर इनसे इंस्पायर होंगे, ज़रूर इनसे जो है इनकी बातों को जो है अमल करेंगे। फ़िलहाल कैमरा पर्सन पंकज के साथ शीतल शर्मा, जम्मू।